हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 17 March 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 17 March 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 16 मार्च। तो हाल ही में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 16 मार्च को मनाया गया है। टीकाकरण के महत्व के साथ-साथ सार्वजनिक स्वास्थ्य में इसकी भूमिका के बारे में लोगों को बताने के लिए हर 16 मार्च के दिन राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मुख्य तौर पर जागरूकता फैलाने के साथ-साथ यह संदेश देता है कि कैसे टीकाकरण अत्यधिक संक्रामक रोगों को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा केंद्रीय मंत्रालय वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 कार्यक्रम की मेजबानी करने जा रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय। तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 कार्यक्रम की मेजबानी करने जा रहा है। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय नवंबर 2023 में नई दिल्ली में वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के दूसरे संस्करण की मेजबानी करेगा। वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 भारत को वैश्विक खाद्य प्रसंस्करण केंद्र के रूप में बढ़ावा देने, निवेश आकर्षित करने और व्यावसायिक अवसरों की खोज करने पर ध्यान केंद्रित करेगा। वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के पांच प्रमुख तत्वों में मोटे अनाज, नवाचार और स्थिरता, श्वेत क्रांति 2.0, भारत को एक निर्यात केंद्र बनाना और प्रौद्योगिकी और डिजिटलीकरण शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिग्गज अभिनेता समीर खाखर का कितने वर्ष की आयु में निधन हो गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 71 वर्ष। ये थे दिग्गज अभिनेता समीर खाखर, इन्हीं का 71 वर्ष की आयु में निधन हो गया है।
प्रतिष्ठित टेलीविज़न शो नुक्कड़ में अपनी भूमिका हेतु पहचाने जाने वाले अभिनेता समीर का इकहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार प्रदूषित देशों की लिस्ट में भारत की रैंक क्या है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आठवीं। तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार प्रदूषित देशों की लिस्ट में भारत की रैंक आठवीं है। स्विस फर्म आईक्यू एयर ने हाल ही में वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 जारी की है। इस लिस्ट में टॉप 50 प्रदूषित शहरों में उनतालीस भारतीय शहर शामिल हैं। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार भारत 2022 में दुनिया का आठवां सबसे प्रदूषित देश है, जो पिछले साल पाँचवें स्थान पर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बी आई एस ने छात्रों के लिए कौन सी पहल शुरू की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option A, learning science via standards. तो हाल ही में बी आई एस ने छात्रों के लिए learning science via standards पहल शुरू की है। भारतीय मानक ब्यूरो ने छात्रों हेतु लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड्स श्रृंखला शुरू की है। यह श्रृंखला पिछले बी आई एस पहल के साथ निरंतरता में है, जिसके तहत शैक्षिक संस्थानों में मानक क्लब स्थापित किए जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध विरासत पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नई दिल्ली। तो बौद्ध विरासत पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। साझी बौद्ध विरासत पर शंघाई सहयोग संगठन के दो दिनों तक चलने वाले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन नई दिल्ली के विज्ञान भवन में उद्घाटन किया गया, जिसमें एससीओ राष्ट्रों के साथ भारत के सभ्यतागत जुड़ाव पर ध्यान केंद्रित किया गया। इस अवसर पर श्री जी के रेड्डी ने कहा कि सम्मेलन न केवल बौद्ध साझी विरासत का जश्न मनाएगा, बल्कि हमारे देशों के बीच संबंधों को और भी अधिक मजबूत करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहाँ हुआ है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। तो हाल ही में तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन मध्य प्रदेश राज्य में हुआ है। मध्य प्रदेश में राज्यपाल ने मध्य प्रदेश के भोपाल में तीसरे दिव्य कला मेले का मेले में खाने पीने की चीज़ों सहित देश भर में सामान का उद्घाटन किया। मेले में खाने पीने की चीज़ों सहित से सामान की प्रदर्शनी लगाई जाती है। मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रेशम उत्पादकों हेतु बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तराखंड। तो हाल ही में रेशम उत्पादकों हेतु बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड बन गया है। राज्य के कृषि मंत्री गणेश जोशी ने कहा कि उत्तराखंड ने अपने रेशम उत्पादकों की सुरक्षा के लिए देश का पहला रेशम कीट बीमा कार्यक्रम शुरू किया है। अब जानते हैं उत्तराखंड राज्य के बारे में। उत्तराखंड राज्य की स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुई थी। उत्तराखंड राज्य की दो राजधानियां हैं, देहरादून है सर्दियों के लिए और गैरसैंण है गर्मियों के लिए। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी और राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर ने दुनिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट एजुकेशन कॉन्क्लेव की मेजबानी की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली। तो हाल ही में नई दिल्ली शहर ने दुनिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट एजुकेशन कॉन्क्लेव की मेजबानी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश सी ओ टू आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डेनमार्क। तो डेनमार्क देश सी ओ टू आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश बना है। डेनमार्क ने उत्तरी सागर के नीचे 1800 मीटर कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर करने के लिए एक परियोजना का उद्घाटन किया, जो विदेशों से आयातित सी ओ टू को दफनाने वाला दुनिया का पहला देश है। तो एक बार सभी प्रश्नों का रिवीजन कर लेते हैं। हाल ही में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया गया है? तो 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया है। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 कार्यक्रम की मेजबानी करने जा रहा है? तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 कार्यक्रम की मेजबानी करने जा रहा है। हाल ही में दिग्गज अभिनेता समीर खाखर का कितने वर्ष की आयु में निधन हो गया है? तो हाल ही में दिग्गज अभिनेता समीर खाखर का 71 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार प्रदूषित देशों की लिस्ट में भारत की रैंक क्या है? तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार प्रदूषित देशों की लिस्ट में भारत की रैंक 8वीं है। हाल ही में बी आई एस यानी ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने छात्रों के लिए कौन सी पहल शुरू की है? तो हाल ही में बी आई एस ने छात्रों के लिए लर्निंग साइंस वाया स्टैंडर्ड्स पहल शुरू की है।
बौद्ध विरासत पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो बौद्ध विरासत पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। हाल ही में तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो मध्य प्रदेश राज्य में तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन हुआ है। हाल ही में रेशम उत्पादकों हेतु बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो हाल ही में रेशम उत्पादकों हेतु बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड बन गया है। हाल ही में किस शहर ने दुनिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट एजुकेशन कॉन्क्लेव की मेजबानी की है? तो हाल ही में नई दिल्ली ने दुनिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट एजुकेशन कॉन्क्लेव की मेजबानी की है। कौन सा देश सी ओ टू आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश बना है? तो डेनमार्क देश सी ओ टू आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश बना है। तो हमने सभी प्रश्नों का रिवीजन अच्छी तरह से कर लिया है। कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, भारत और किस देश की नौसेना के बीच अरब सागर में समुद्री साझेदारी अभ्यास आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए फ्रांस। तो भारत और फ्रांस देश की नौसेना के बीच अरब सागर में समुद्री साझेदारी अभ्यास आयोजित किया गया है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने प्रदेश में जनता के लिए एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खोला जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।